तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि Blogger में जो है download button कैसे लगाया जाएगा। जैसे कि आप ये देख रहे हो कि ये Blogger है और इसमें पोस्ट लिखा जाता है, ठीक है। तो आपके पास भी Blogger होगा जब भी ये वीडियो आप देख रहे हो। तो इसके अंदर में जो है download button मैं आपको लगा के बताऊँगा। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये Blogger का थीम है और इसमें जो है मैंने बीडमेट के ऊपर एक पोस्ट लिखा है, ठीक है। तो इस पोस्ट को चलिए मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन होने के बाद जो है हम करेंगे क्या कि नीचे की ओर आएंगे, ठीक है। और इसमें जो है अच्छे तरीके से पोस्ट लिखना पड़ता है, ठीक है। लिखने के बाद जो है नीचे की ओर जब कोई आएगा तो ऊपर में लिखा हुआ है ऑफिशियल बीडमेट एपीके, ठीक है। उसके बाद नीचे में लिखा हुआ है डाउनलोड, ठीक है। और ये जो है बीडमेट का जो है आइकॉन है, ठीक है। तो यहाँ पे जब कोई डाउनलोड पे क्लिक करेगा तो होगा क्या कि ये जो है डायरेक्ट डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, जैसे कि आप नीचे में देख रहे हो, ठीक है। तो इसके अंदर में कैसे लिंक हमने सेट किया और ये download button कैसे लगाया है, इसी के बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए करते क्या है कि इसको कर देते हैं बैक। अब बैक होने के बाद जो है जो भी आपका ब्लॉग होगा, ठीक, तो उसको करना क्या है कि यहाँ पे आपको ओपन करना है, ठीक। तो यहाँ पे जो है मेरा एक ब्लॉग है उसको कर लेता हूँ ओपन। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये ओपन हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है पहले ही से जो है मैं एक ट्राई के लिए जो है पोस्ट बनाया था कि काम करता है कि नहीं करता है, और आपको भी मैंने बता दिया कि 100% जो है ये वर्क कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे करेंगे क्या कि इस पोस्ट को हम डिलीट कर देंगे, ठीक है। तो डिलीट करने के लिए जो है यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे डिलीट पोस्ट पे हम क्लिक कर देंगे। तो ये जो है डिलीट हो गया। अब बाकी जो है इसमें जो है न्यू पोस्ट में आपको क्रिएट करके मैं बताऊंगा। तो यहाँ पे जो है न्यू पोस्ट पे हम क्लिक करेंगे तो आपके सामने में जो है इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। ओपन होने के बाद आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो है सबसे पहले पोस्ट का टाइटल देना है, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि मैंने पोस्ट का टाइटल दे दिया। अब उसके बाद जो है इसमें पोस्ट लिखना पड़ता है, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि जि-, जिस एप्लीकेशन को आप यहाँ पे देना चाहते हो तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा कि उसका जो है आइकॉन डाउनलोड करना होगा। तो यहाँ पे जो है मैं बीडमेट के ऊपर जो है यहाँ पे पोस्ट डालने वाला हूँ और उस और जो है मैं यहाँ पे download button लगा के बताऊँगा और उसके अंदर में जो है लिंक सेट करके मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है करेंगे क्या कि यहाँ पे इमेज पे क्लिक करेंगे, इंसर्ट इमेज पे, और यहाँ पे जो है अपलोड फॉर्म कंप्यूटर पे क्लिक करेंगे, ठीक। क्लिक होने के बाद आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होके आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि चूज फाइल पे क्लिक कर देना है।
क्लिक होने के बाद जो है यहाँ पे आपको करना क्या है कि यहाँ पे एक आइकॉन लेना है आपको, ठीक है। तो आइकॉन जो है हम बीडमेट का लेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो है आपको बीडमेट के ऊपर जो है पोस्ट लिख के मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे जो है मैं बीडमेट का आइकॉन लिया और यहाँ पे जो है ये आ जाएगा, ठीक है। आने के बाद आपको करना क्या है यहाँ पे कि इस पे एक बार क्लिक कर देना है और यहाँ पे नीचे सेलेक्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक। तो ये जो है यहाँ पे आ जाएगा। बाकी इस पे क्लिक करके आप जो है इसका साइज बढ़ा घटा भी सकते हो, ठीक है। यहाँ पे स्मॉल, मीडियम, तो चलिए यहाँ पे मीडियम पे क्लिक कर देता हूँ, या नहीं तो आपको करना क्या है कि स्मॉल पे ही रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है स्मॉल पे हम क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये छोटा हो गया। छोटा होने के बाद जो है आप करेंगे क्या कि नीचे की ओर आएंगे और आपको अभी हम बताते हैं download button लगा के। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले आपको करना क्या होता है, इसी पे क्लिक कर देना होता है और उसके बाद अपलोड फॉर्म कंप्यूटर पे, और उसके बाद जो है यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक कर देना है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको करना क्या है कि गूगल से जो है आपको एक PNG download button download करना है, ठीक है। तो वो डाउनलोड हो जाएगा तो यहाँ पे जो है आपका वो दिखेगा। तो पहले से जो है मैं PNG जो है download button डाउनलोड करके रखा हूँ, तो यहाँ पे जो है मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये दिख रहा है, तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे ओपन पे क्लिक कर देंगे। ओपन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है इस पे हम क्लिक करेंगे, ठीक। उसके बाद फिर यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक कर देंगे तो ये नीचे की ओर आ जाएगा। बाकी इस पर एक बार आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद इसका जो है साइज का कस्टमाइज आपको कर लेना है। तो यहाँ पे जो है स्मॉल कर देना है, ठीक है। स्मॉल करने के बाद जो है अब इसके अंदर में जो है हम लिंक सेट करेंगे, ठीक है। लिंक सेट करने के लिए आपको करना क्या होगा कि आपको जो है गूगल पे जाना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये गूगल ओपन हो चुका है। बाकी आपको जो है यहाँ पे सर्च करना है बीडमेट। बीडमेट सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको करना क्या है कि जिस Website पे जो है बीडमेट होगा तो आपको जो है अच्छे Website पे जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है मैं ओपन कर लेता हूँ उस Website को। तो यहाँ पे जो है हम करेंगे क्या कि जो भी Website अच्छा होगा उसी Website पे आपको जाना है, ठीक है। तो हम भी वही कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो है ये जो है अप टू डाउन का Website है, ठीक है, अप टू डाउन डॉट कॉम। तो इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक होने के बाद जो है यहाँ पे आपको करना क्या है कि यहाँ से ये जो है लेटेस्ट वर्जन है। अगर आप यहाँ पे क्लिक करके, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे जो है आप क्लिक करके और इसका जो है कॉपी लिंक एड्रेस करते हो तो यहाँ पे होगा क्या कि डायरेक्ट डाउनलोड नहीं होगा बीडमेट, ठीक है। वो पहले जो है इस Website पे आएगा, उसके बाद जो है यहाँ से डाउनलोड कर पाएगा। तो यहाँ पे जो है हम डायरेक्ट लिंक जो है सेट करने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे जो है इसी पे क्लिक कर देना है लेटेस्ट वर्जन पे।
और लेटेस्ट वर्जन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे जो है आपको करना क्या है कि कॉपी लिंक एड्रेस करना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ और कॉपी लिंक एड्रेस पे, तो ये जो है कॉपी हो चुका है। कॉपी होने के बाद जो है हम करेंगे क्या कि जाएंगे ब्लॉग पे। तो यहाँ पे जो है ब्लॉग पे आ चुके हैं। अब ब्लॉग पे आने के बाद जो है हम करेंगे क्या कि इस पर क्लिक करेंगे एक बार। क्लिक करने के बाद जो है, या चाहो तो यहाँ पे पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करके इसमें लिंक सेट कर सकते हो, या नहीं तो आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो इंसर्ट और एडिट लिंक पे क्लिक कर देना है आपको। और यहाँ पे जो पहले से जो है इसमें लिंक, ठीक है, उसको करना क्या है कि आपको डिलीट कर देना है सभी को, ठीक है। तो डिलीट हो गया, बाकी जो हमने लिंक कॉपी किया है उसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो ये पेस्ट हो गया। पेस्ट होने के बाद यहाँ पे आपको करना क्या है कि अप्लाई पे क्लिक कर देना है, ठीक। तो इसमें जो है लिंक सेट हो गया। लिंक सेट होने के बाद जो है एक बार मैं आपको बता देता हूँ इसको पब्लिश करके कि ये चीज़ काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे हम करेंगे पब्लिश और यहाँ पे जो है कन्फर्म पे हम क्लिक कर देंगे। तो ये जो है हो, तो ये पोस्ट जो है हो चुका है। पोस्ट होने के बाद जो है हम करेंगे क्या, इसका थीम ओपन करेंगे, ठीक। और आपके सामने में जो है ये थीम ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद ये पोस्ट हमने इसमें डाला है, तो इसी पे हम क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक होने के बाद जो है करेंगे क्या कि नीचे की ओर आएंगे, ठीक है। नीचे की ओर आने के बाद जो है आपको इसमें अच्छे से पोस्ट लिखना है, ठीक है। पोस्ट लिखने के बाद जो है आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो डाउनलोड का बटन देते हो, लिंक सेट करते हो इसमें, तो कोई भी आएगा तो यहाँ पे जो क्लिक करेगा तो होगा क्या, चलिए मैं आपको बता देता हूँ इसी डाउनलोड के बटन पे क्लिक करके। तो ये जो है डायरेक्ट डाउनलोड होना शुरू हो गया, ठीक है। इधर की साइड आप देख सकते हो, ठीक है। बाकी जो है मोबाइल के अंदर में इस तरीके से दिखेगा जैसे कि अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। तो ये जो है डाउनलोड होना शुरू हो गया और ये जो है कुछ देर में डाउनलोड भी हो जाएगा। तो कैसे जो है आपको Blogger में जो है download button लगाना है और कैसे उसके अंदर में लिंक सेट करना है, वो सारा तरीका आपको मालूम चल गया होगा। तो चलिए, अगर आपको ये जानकारी अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को कर देना लाइक। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर देना सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करने से ये फ़ायदा होगा कि आगे मैं इस चैनल पे जो भी वीडियो डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।